हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो जहाँ पे वीडियो का एंड किए थे अब वहीं से कंटिन्यू करते हैं पार्ट टू। तो यहाँ पे जुबैर ना एंट्री करवा रहा है और इनसे ना कॉल पे बात करा रहा था। और आज गार्ड ना जाने नहीं दे रहे थे, बोल रहे थे ना ऊपर काम चल रहा है तो कोई भी नहीं जा रहा है। और जब हम लोग पहुँचे तो वहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी लोग थे, तो इनसे बात करके फिर हम लोग की एंट्री हो गई। सब लोग आ चुके हैं और ये देखिए अभी जुगाड़ कर रहे, थोड़ा देर बैठेंगे कहीं पार्क में। आइए ऐसे खुले में ना तो बच्चों को तो फिर देखना ही नहीं है कि बच्चे हैं कहाँ, और बच्चों के साथ साथ ना हम लोग भी हम लोग भी नहीं किसी को पहचानते। और जब खुले में ऐसे झुंड में निकलते हैं ना तो फिर हम लोग भी खूब इंजॉय करते हैं। तो ये देखिए अभी हम लोग निकल चुके हैं फ़ोटो <laughs> क्लिक कराने। अरे आजकल बच्चे सेल्फी लेते ही हैं, कहीं भी जाते हैं ना तो सेल्फी ज़रूर लेते हैं। तो फिर हम लोग क्यों पीछे रहे, हम लोग भी तो अपनी यादें जो भी है सब ताज़ा करेंगे। फिर रेशमा काफ़ी टाइम बाद आई है तो एक दो वीडियो एक दो फ़ोटो तो बनता ही है ना। तो देखिए माशाल्लाह हम लोग सब लोग लाइन से खड़े हैं और अभी ना स्वीटी बाजी और बेबी बाजी तो बस उन दोनों की ही कमी महसूस हो रही है। बाकी हम लोग सब लोग लाइन से खड़े और सब लोग अब जहाँ जहाँ जिसको जिसको जगह मिल रहा है उसके बाद फ़ोटो क्लिक करें।
जिया अपना स्कर्ट पहनाएगी जिया स्कर्ट।
हाँ। तो हंसी मजाक सब होने के बाद अब तो गेम बनता ही है ना, पार्क में आइए और गेम नहीं खेलिए। तो यहाँ पर हम लोग खेल रहे हैं छुआछूत। <laughs> छुआछूत मतलब कि जिसको भी टच करेंगी वो चोर हो जाएगा ये वाला। पहले हम लोग ये सब गेम ना बचपन में बहुत खेले होंगे और अभी भी खेल सकते हैं, तो बड़ा मज़ा आता है। और हमारे घर में ना सब लोग माशाल्लाह सब बहुत, जैसे कि ऐसा कुछ वो नहीं कि नहीं हम नहीं खेलेंगे हम नहीं दौड़ेंगे, हम लोग ना फुल इंजॉय करते हैं। और जब ना कोई आता नहीं है, यानी हस्बैंड जब साथ में ना हो और पूरा फ्रीडम हो तब तो और मज़ा आता है। तो हम लोग थोड़ा देर खेले और उसके बाद फिर निकल चुके हैं पार्क का मुआयना करने के लिए कि क्या क्या कैसे कैसे चेंज हो गया। तो इधर का देख रहे तो पूरा एकदम सूखा हो गया। और जैसे कि अब जैसे कि नया नया वो फूल लगता है ना सीज़न के हिसाब से, तो अभी नया लगा हुआ है तुरंत तुरंत का। उसके बाद हम लोग इधर झूले के पास आ गए थे। अभी झूला झूल नहीं रहे, अभी हम लोग सिर्फ फ़ोटो क्लिक करा रहे हैं। और ये वाला जो झूला है ना ये काफ़ी नीचा है, तो ये ना स्पीड नहीं पकड़ रहा था और पैर में भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। फिर हम लोग थोड़ा बहुत झूला वूला झूले, उसके बाद आ चुके हैं थोड़ा कुछ खाना पीना हो जाए। अब लेकर जेबा इतनी मेहनत से सब कुछ आई तो खाना तो बनता ही है ना। तो यहाँ पर बस ये लोग लगाने की तैयारी करें। और ये काम में ना हम, मेरा मन तो कभी नहीं लगता और ना हम ये सब झमेले में पड़ते हैं कि इतना दो उतना दो। ये वाला ना बहुत जिम्मेदारी वाला होता है कि आप सबको बराबर बांट सके दे सके।
क्योंकि कम बेसी इसी में होता है। तो यहाँ पे देखिए तो आरज़ू, रिजवाना, बाजी सब लोग लग चुकी हैं और हम भी लग चुके हैं। हम यहाँ से देख रहे हैं और मेरा बस मौका मिलेगा हम भी लेंगे, खाएंगे गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़ा और आलू की चटनी। उसके बाद पेस्ट्री ले ली थी और पेस्ट्री को भी ना पहले क्या हुआ था ना कि हम लोग सोचे थे कि समोसा लेंगे, ये लेंगे, लेकिन अभी आज दिवाली की वजह से ना सब दुकानों में सिर्फ मिठाई मिल रहा था, समोसा नहीं मिल रहा था। और मेरी जूती देख <laughs> लीजिए, नई नई जूती पहन के आए और ना बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट, और आप ना इसे भाग दौड़ से लेके सब चीज़ में यूज़ कर सकते हैं। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे देखिए तो रेशमा स्टार्ट हो गई है। अब मैके में आके ना सारी जिम्मेदारियाँ ख़त्म हो जाती हैं, उसके बाद ना सिर्फ और सिर्फ इंजॉय ही बच जाता है, तो इंजॉय कर लेना चाहिए। तो उसके बाद देखिए तो मेरा भी नंबर आ गया, हाथ में ना गर्मा गर्म ब्रेड पकौड़ा मिल चुका है। तो हम और खुर्शीदा ना एक ही बाउल में खा रहे थे, क्योंकि बाउल ही ना जैसे जेबा लाई थी, लेकिन अब बच्चों के साथ क्या होता है ना कि कम पड़ ही जाता है। हम लोग घर से कोई भी नहीं कुछ लेकर आया था। तो चलिए हम लोग खा लेते हैं। और खाने के बाद यहाँ पर हम लाइन में लगे हैं पेस्ट्री के लिए। दो फ्लेवर आया था, एक आया था चॉकलेट बच्चों के लिए और एक था पाइनएप्पल। तो बस यहाँ पे पाइनएप्पल के लिए हम भी लाइन लगाए हुए हैं। नाइफ़ या स्पून कुछ भी नहीं लाए थे, तो यहाँ पे हाथ का ही यूज़ हो रहा है और साथ में हंसी मजाक भी हो रहा है कि हाथ धोई हो कि नहीं धोई हो, तो ये सब चल रहा था। तो बस हम भी यहीं पर लाइन में लगे हैं, मिल जाए खा ले। और उसके बाद आगे का आप लोगों को ना बड़ा मज़ा आने वाला है, क्योंकि हम लोग खाने के बाद ही बस इंजॉय किए थे। उससे पहले ना हम लोग इंजॉय ही नहीं किए थे, हम लोग सोचे पहले खा पी लेते हैं। तो हम लोग खा पी चुके हैं और अब ढूंढ रहे थे डस्टबिन, तो सामने ही डस्टबिन रखा हुआ है और हम और आरजू निकल आए हैं फेंकने के लिए, क्योंकि सब लोग खा पी चुके थे। अब ऐसे ही तो छोड़ के नहीं जा सकते ना पार्क को, या कहीं पे भी आप जाइए कुछ खाइए पीजिए तो कभी भी ऐसे छोड़ के नहीं आना चाहिए। तो उधर का हम लोग साफ़ सफाई करके और फिर सारे बच्चे और हम लोग सब लोग आ चुके हैं। और बाजी और शायद आरजू वहाँ पे बैठी हुई थी क्योंकि सामान वामान था ना। और यहाँ पे देखिए तो बच्चे अपने काम पे लग गए हैं, क्योंकि पहले जब ये लोग झूला झूलना स्टार्ट कर रहे थे ना तो हम लोग बोले कि पहले खा पी लो फिर आना, और खाते के साथ सब लोग आ गए हैं। और बच्चे क्या बड़े भी देख लीजिए तो सब का ना बचपन की याद एकदम ताज़ा हो रही है। और बताइएगा कि इस वाले झूले में ना कौन-कौन बचपन में गिरा है। वैसे हम बता दें तो बचपन में सभी लोग गिरेंगे, हम भी गिरे थे <laughs> कई बार गिरे थे, लेकिन हाँ कितनी बार भी गिर जाए, वैसे तो जो नॉर्मल वाला जो झूला होता है उसमें भी बहुत बार गिरे, लेकिन फिर भी ये सब देख के ना बड़ा मज़ा आता है। एक बार तो सबको अपनी बचपन की याद एकदम ताज़ा हो जाती है। तो वहाँ पे ना जेबा और सिफा, जिया, जुनैद वो लोग झूला झूल रहे थे। और यहाँ पे ना बच्चों के साथ साथ उनकी फुप्पी भी झूल रही थी, तो ये भी आके ना एकदम बच्चे बन जाती है बच्चों के साथ ना। और उसके बाद ना सारे बच्चे आ गए, यहाँ हाइट बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा कोई भी झूला ना बचे जिसमें बच्चे ना झूले। <laughs> है कि नहीं? होना भी चाहिए। ये वाली जो हाइट वाली है ना, पहले हम जिया को लेके ना ग्राउंड आते थे और फिर जिया ये इसमें पहले झूलती थी, तो बच्चों के लिए ये सब करना पड़ता। और यहाँ पे देखिए बच्चों को डर भी लग रहा है और बच्चे ना इंजॉय भी कर रहे हैं। और आमिर से बोल रहे थे कि और तेज़ करिए, और स्पीड बढ़ाइए, और स्पीड बढ़ाइए, और वो एकदम थक चुका था बच्चों को झूला झूला के। और यहाँ पे देखिए तो कुछ तो लेट भी गए, तो बच्चों को देख के इन्हें बड़ा हंसी भी आ रहा था और अच्छा भी लग रहा है।
दूल्हा भैया।
आप बैठा लो।
हम्म।
अब इनको उठाओ।
पूरा सारा खानदान लग गए तुम लोग।
ये काम नहीं कर रहा है।
हैं?
अरे बाप रे बाप।
ये तो टीम वाइज हो रहा। हाँ।
ये पैर हटाओ वहाँ से।
हाँ, पैर और हटा ले।
पैर हटाओ वहाँ से, हटो पीछे से, पीछे मत रहो कोई।
One, two, three. इसीलिए मैंने
तो माशाल्लाह इसे कहते हैं जॉइंट फैमिली। अभी आप लोग देखें कि सब लोग आपस में बट गए थे और एक दूसरे को ना सपोर्ट कर रहे थे कि कोई हारे नहीं और ना ही कोई जीते, तो ये चीज़ होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे रेशमा भी बैठ गई थी ये बच्चों के साथ ना, बच्चों वाला जो झूला, बहुत देर से कह रही थी कि हमको इसमें बैठना है, हमको इसमें बैठना है, लेकिन आमिर था ना इसीलिए वो बैठ नहीं रही थी। जब आमिर हटा है उसके बाद जाके ये बैठी है, नहीं तो आमिर होता ना तो स्पीड खूब तेज़ कर देता है ना, तो उसको डर लग रहा था। उसके बाद हम लोग खूब इंजॉय करके और अब चलते हैं वापस घर। और रास्ते में आप लोगों को दिखाएंगे कि कैसे हमारा रेणु सागर दिवाली के लिए ना एकदम तैयार हो चुका है। और I hope कि आप लोगों को भी आज का ब्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा। और ऐसी फैमिली अल्लाह करे कि हर घर में हो और सब ऐसे ही हंसी खुशी रहें। तो ये होता है जॉइंट फैमिली, सही बोल रहे हैं कि नहीं? अगर आप लोगों को ये जॉइंट फैमिली अच्छी लगी हो, आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। तो चलिए दिखाते हैं आप लोगों को इधर हम लोगों का रेणु सागर का आज कितना धूमधाम से सजा हुआ है। ऊपर से ना, आ, जब ऐसे अब कार से गए हैं तो उतना नहीं, लेकिन बाइक से क-, कभी आएंगे तो आप लोग को दिखाएंगे। ऊपर से ना बड़ा खूबसूरत लगता है, पूरी जगह आपको ना लाइट ही लाइट दिखेगी।
ऐसा नहीं है कि अभी आज दिवाली है तो दिवाली की वजह से लाइट दिखेगी, नहीं, ऐसे ऐसे भी आपको पूरी लाइट दिखेगी। कभी फुर्सत से आएँगे ना तो दिखाएँगे। तो ये सब देखिए तो कॉलोनी कितनी खूबसूरत लग रही है और सबसे मस्त वाला जो फेस्टिवल है ना मुझे यही लगता है, क्योंकि एकदम लाइटिंग लगी रहती है हर जगह, लाइट लाइट। तो इधर का देखिए तो कितना खूबसूरत सजा है ना। तो बस देखते रहिए और एंजॉय करते जाइए। और लग ही नहीं रहा, ऐसा लग रहा है ना कि शादी हो रही है उसकी तैयारी चल रही है, लेकिन यहाँ दिवाली और बगल में ही प्लांट है। पहले जब हम लोग टहलने निकलते थे तो आप लोगों को हल्का फुल्का दिखा देते थे, लेकिन अब इधर आना ही बहुत कम होता है। तो जब भी आते हैं तो कोशिश करते हैं कि आप लोगों को रेणु सागर का झलक दिखा लें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अभी बाहर पढ़ रहे हैं या जिनकी शादी हो गई है। लोन मेला लगा है, जो कि दिवाली का जो लोन मेला लगता है ना, दो साल पहले हम फ्रिज लिए थे और हम लोग यहाँ से गए क्या कि हमको पता ही नहीं था कि लोन मेला लगा है। अभी जब आ रहे थे ना तब हम देखे, तो कल पक्का आएँगे लोन मेला में घूमने के लिए, अगर कुछ लेने लायक होगा तो ले लिया जाएगा, नहीं तो फिर स्किप कर देंगे। <laughs> तो चलिए इधर से झालर बत्ती दिखा देते हैं। और मैं बोल रही थी कि जो बच्चे बाहर हैं या जिनकी शादी हो गई है तो वो लोग मेरा ब्लॉग देख के ना बड़ी खुश हो जाते हैं और कहते हैं कि हाँ आपके ब्लॉग के ही थ्रू वो अपने इस कॉलोनी को देख लेते हैं, इस एरिया को, तो उनको बहुत ज़्यादा खुशी होता है। तो मुझे भी साथ में बहुत ज़्यादा खुशी होता है कि मेरे ही माध्यम से आप लोग अपने घर घूम लेते हैं, अपने जो ये जो बचपन की यादें जो इनके साथ जुड़ी हुई है वो ताज़ा हो जाती है ना, तो खुशी होती है। तो देखिए सब जगह काफ़ी अच्छा, सभी अपने अपने घर को सजाने की कोशिश किए हैं। तो जब सब कुछ एक साथ मिल के ना वो ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और आज का व्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।